हाय एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल आर के स्टडी पे। मैं हूं रविंद्र कुमार। गाइज आज हम लोग PHP का लेसन नंबर टू स्टार्ट करने वाले हैं, जिसका आज फर्स्ट लेक्चर है, ठीक है। तो गाइज लेसन नंबर टू जो है आपका वो है MySQL। तो MySQL PHP में क्या होता है इसके बारे में पूरा आप सभी को समझना है इस चैप्टर में, ठीक है। पहला जो लेसन था लगभग हमने पंद्रह बीस वीडियो जो है बना चुके हैं फर्स्ट लेसन का, और उसमें आपने अच्छे से पढ़ा होगा बेसिक जो भी चीज़ें थी, क्योंकि फर्स्ट चैप्टर में बेसिक ही था PHP का, ठीक है। तो उसमें आपने लगभग सारी चीज़ें पढ़ ही लिए होंगे, एक दो टॉपिक शायद बचे थे तो आप अपने से पढ़ सकते हैं क्योंकि वो परिभाषा था, ठीक है। जैसे कुकीज वगैरह के बारे में तो आप लोग देख लीजिएगा। बाकी बात जितने इंपॉर्टेंट चीज़ थे हमने वहाँ पे आप सभी को बता दिए हैं। तो आज हमारा लेसन नंबर टू स्टार्ट हो रहा है PHP में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि MySQL से ये डायरेक्ट आपको इंट्रो वगैरह पूछ देता है, तो ये याद करना या फिर समझना आप सभी के लिए बहुत ही ज़रूरी है। इसका नाम आपने पहले सुना होगा DBMS में, ठीक है। फोर्थ सेमेस्टर में जब आप DBMS पढ़ रहे थे तो उसमें आपने MySQL के बारे में समझा था, उसी तरह से PHP में भी समझेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। किसी भी स्टूडेंट को यदि नोट्स वगैरह चाहिए तो हमसे संपर्क कर सकते हैं टेलीग्राम पे, ठीक है। वहाँ से आप सभी को सूचना दी जाती है कि आपको किस तरह से नोट्स वगैरह मिलेंगे, तो आप हमें वहाँ पे फॉलो ज़रूर कर लेंगे। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, टेलीग्राम ज्वाइन करके ज़रूर रखेंगे, ठीक है। गाइज यहाँ पे इंट्रोडक्शन सबसे पहले हम लोग PHP का, सॉरी MySQL का सबसे पहले इंट्रोडक्शन पढ़ते हैं PHP में। PHP एक open source database management system है। आप सभी को पता होना चाहिए कि जो हमारा MySQL है एक open source database management system है, जहाँ पे भी हम लोग जो MySQL है इसका बेसिकली हम लोग डेटा को सेव करने के लिए करते हैं, यानी स्टोर करने के लिए बोल सकते हैं, ठीक है। यानी जो हमारी डेटा होती है इसको स्टोर करने के लिए हम लोग MySQL का यूज करते हैं। दूसरा बात कि यह open source relation database management माने RDBMS है, ठीक है। क्या है? R D B R D B M S. यहाँ बोल सकते हैं कि हमारा रिलेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है, ठीक है। ये आपने पढ़ा होगा, ये आपने पढ़ा होगा फोर्थ सेमेस्टर में DBMS में, ठीक है, डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम में, कि हमारा जो MySQL है वो एक open source relation database management system है। उसी तरह से यहाँ PHP में भी पढ़ेंगे क्योंकि रूल ज़्यादा चेंज नहीं होता है, ठीक है। जो स्ट्रक्चर क्यूरी लैंग्वेज का उपयोग करता है, किसका? स्ट्रक्चर क्यूरी लैंग्वेज का यूज करता है। यहाँ पे कुछ उसके इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट टॉपिक है जिनके बारे में आप एक एक करके पढ़ेंगे और ये बातें सारी चीज़ें आप अपने दिमाग पे बैठाते जाएंगे, ठीक है। क्योंकि आपने यहाँ पे पढ़ लिया तो आप डायरेक्ट जाके एग्जाम में लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फर्स्ट कि MySQL एक ओपन सोर्स डेटाबेस है, इसलिए हम इसका उपयोग करने के लिए एक भी पैसा नहीं देना होता है, ठीक है।
यानी कह सकते हैं कि यह ओपन सोर्स डेटाबेस है, इसलिए हम लोग को ये जो हमारा MySQL है वो फ्री में हम लोग यूज कर लेते हैं। दूसरा बात, MySQL एक बहुत ही शक्तिशाली प्रोग्राम है, इसलिए यह सबसे महंगे और शक्तिशाली डेटाबेस पैकेज के कार्यक्षमता का एक बड़ा सेट बोल सकते हैं या सेट को हैंडल कर सकता है जो हमारा MySQL है। तीसरा है हमारा कि MySQL प्रसिद्ध SQL data language के स्टैंडर्ड रूप का प्रयोग करता है। नंबर फोर, अगला हम लोग पढ़ेंगे कि जो हमारा MySQL है कई ऑपरेटिंग सिस्टम को सपोर्ट करता है, ठीक है। अब जैसे कि PHP हो गया, ठीक है, PERI हो गया, C हो गया, C plus plus हो गया, जावा हो गया, इस तरह के बहुत सारे ऑपरेटिंग सिस्टम हैं जिनको ये सपोर्ट करता है। नंबर फाइव, MySQL अन्य डेटाबेस की तुलना में तेज इसलिए है, बड़े डेटा सेट के साथ भी अच्छा काम कर सकता है। यानी कहने का मतलब है कि जो हमारा MySQL है वो अन्य डेटाबेस की तुलना में तेज़ होता है, इसीलिए यह बड़े डेटा सेट के साथ भी काम कर लेता है, ठीक है। नंबर सिक्स, जो हमारा MySQL है, MySQL PHP के सरल यानी कह सकते हैं कि बहुत ही अनुकूल है, जो वेब विकास के लिए सबसे लोकप्रिय भाषा माना जाता है। तो गाइज PHP में जो MySQL है क्या होता है, किस तरह से, सब सारे आपने यहाँ पे समझे होंगे कि एक बात आपने दिमाग में रखने हैं, आपके दिमाग, अपने आप के दिमाग में रखने हैं कि जो हमारा MySQL है बेसिकली ओपन सोर्स तो है ही, ठीक है, एक ओपन सोर्स है ही, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है ही, बट उसके साथ साथ ये डेटा को क्या करता है, स्टोर करता है, ठीक है। जो हमारा MySQL है उसका पूरा नाम जो है वो है माई स्ट्रक्चर क्यूरी लैंग्वेज, ठीक है। इसका प्रयोग जो XAM होता है यानी XAMPP और वैम्प यानी WAMPP जैसे प्रसिद्ध वेब सर्वर जो सर्वर होते हैं उस पर किया जाता है, ठीक है। और इसका इस्तेमाल वेबसाइट और एप्लीकेशंस को क्रिएट करने के लिए भी यूज करते हैं। PHP, C plus plus, Java और दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के साथ भी किया जाता है इसका यूज, ठीक है। तो यहाँ पे आई होप कि आपने समझ लिया होगा, जैसे MySQL जो है अभी आप पाइथन में भी पढ़ेंगे, ठीक है, MySQL में आप पाइथन में भी पढ़ेंगे, PHP में भी पढ़ेंगे, सी प्लस प्लस में भी पढ़ेंगे, DBMS में भी पढ़ेंगे, जावा में भी पढ़ेंगे। इस तरह के बहुत सारे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जिनमें आप सभी लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो आगे हम लोग चलते हैं, इनकी कुछ हिस्टोरी जान लेते हैं। जो हमारा MySQL है 1995 में स्वीडन में हुई थी इसकी स्थापना, ठीक है। MySQL एक ओपन सोर्स डेटाबेस प्रोडक्ट है, इतना याद रखिएगा, और ये 1995 में स्वीडन में हुई थी, ठीक है। और यहाँ पे MySQL का नाम माइकल विडनियस की बेटी के नाम पर रखा गया था। ये बातें आपकी हिस्टोरी में याद रखना है तो रख सकते हैं। मेन इसके फीचर हैं जिनको आपको समझने हैं, ठीक है। सबसे पहला फीचर ये है कि इजी टू यूज, इसको हम लोग आसानी से यूज कर सकते हैं। MySQL का उपयोग करना आसान है, आपको SQL का केवल बेसिक नॉलेज प्राप्त रहना चाहिए या करना होता है, ठीक है। नंबर टू या नंबर बी बोल सकते हैं, it is a यहाँ पे कह सकते हैं यह एक सिक्योर है, it is a secure. MySQL में एक ऐसा ठोस डेटा सुरक्षित परत होती है जो कि सेंसिटिव डेटा को, ठीक है, हैकर्स से बचाती है, यानी जो हैकर्स होते हैं उन सभी से ये बचाती है, इसलिए यह एक सिक्योर हो सकती है। जो पासवर्ड MySQL में बोल सकते हैं कि उसमें एनक्रिप्ट किए जाते हैं। नंबर थ्री की यह क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर भी होता है, जो कि MySQL क्लाइंट सर्वर जो आर्किटेक्चर होता है उसका अनुसरण करता है। एक डेटाबेस सर्वर MySQL और मंगाए गए ढंग से कई क्लाइंट हैं जो सर्वर में क्या करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं। आप सभी को क्लाइंट सर्वर अगर आर्किटेक्चर आपने पढ़ा होगा तो इसमें क्या होता है कि हमारे पास एक दो क्लाइंट सर्वर दो बातें हो गई, एक तो आपका क्लाइंट हो गया, एक आपका सर्वर हो गया। यहाँ मान लेते हैं हमारा क्लाइंट है, C for client, S for server. Client हमारा क्या करता है, रिक्वेस्ट करता है, और हमारा जो सर्वर है वो जिस हिसाब से हमारे दिए गए रिक्वेस्ट होते हैं उस उस हिसाब से हमारा जो सर्वर है वो रिस्पॉन्स करता है, ठीक है। तो वही कह रहा है कि हमारा जो क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर है उसका अनुसरण करता है। यह डेटाबेस सर्वर MySQL और मंगाए गए ढंग से कई क्लाइंट हैं जो सर्वर से क्या करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं, यानी कह सकते हैं कि डेटा को क्यूरी करते हैं या कह सकते हैं कि परिवर्तन करके सेव करते हैं। तो ये इनके कुछ फीचर्स हैं। और है हमारा अगला जो है हमारा वो है MySQL लगभग 50 मिलियन पंक्तियां या अधिक से अधिक डेटा को हैंडल कर सकता है, जो डिफ़ॉल्ट फाइल आकार का सीमा लगभग चार जी बी है। याद रखिएगा कि जो हमारा MySQL है लगभग 50 मिलियन पंक्तियों या अधिक से अधिक डेटा को हैंडल कर सकता है, जो कि हमारा डिफ़ॉल्ट फाइल जो उसकी डिफ़ॉल्ट फाइल जो होती है उसकी आकार जो होती है वो चार जी बी की होती है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है। इसकी हाई परफॉर्मेंस होती है, जिनको आप लोग यहाँ पे समझेंगे कि इसकी हाई परफॉर्मेंस होती है। MySQL अनोखे स्टोरेज, ठीक है, जिसको आर्किटेक्चर की वजह से तेज़ी अधिक यानी कह सकते हैं कि बहुत ही हाई विश्वसनीय होती है, ठीक है। इसकी फ्लेक्सिबिलिटी जो होती है वो भी बहुत ही हाई होती है, और इसकी जो प्रोडक्टिविटीज होती है वो भी हाई होती है, ठीक है। तो कुछ इनके जो फीचर थे हम आप सभी को बता दिए हैं। आगे है कनेक्टिविटी टू MySQL। अब कनेक्टिविटी टू MySQL में हम लोग चार टाइप के पढ़ते हैं। ये कनेक्टिविटी MySQL क्या होता है आप समझेंगे। PHP के पेज को, यानी जो हम लोग PHP के PHP के पेज जो होते हैं MySQL में, वही उसी की बात कर रहा है कि PHP के पेज को MySQL से कनेक्ट करने के लिए PHP के कुछ फंक्शन का उपयोग करते हैं, जैसे कि कुछ यहाँ पे नाम दिए गए हैं। पहला जो है हमारा सर्वर नेम, दूसरा हमारा है सर्वर यूजर नेम, तीसरा है हमारा सर्वर पासवर्ड, डेटाबेस नेम। इस तरह के हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। इस तरह के यूज करके हम लोग प्रोग्राम को भी डेवलप करते हैं।
अब अभी हमने आपको इसका नाम लिया था वैम्प, यानी W A M P P यहाँ पे होता है, ठीक है। तो वैम्प या यहाँ पे एक्स एम्प है जो भी है, इसका यूज कर रहे हैं। तो यहाँ पे सर्वर नेम जो होता है वो लोकेशन लोकल होस्ट होता है। अगर सर्वर उसका यूज़र नेम लेना चाहते हैं तो यहाँ पे आप रूट ले लेंगे, और सर्वर यदि पासवर्ड लेना है तो आपके मन है। अगर जैसे कि अगर आप पासवर्ड देते हैं तो यहाँ पे क्या होता है कि आप पासवर्ड भूल भी सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए पासवर्ड के यहाँ पे क्या जब प्रोग्राम बनाते हैं तो वहाँ पे छोड़ देते हैं, खाली स्थान भी छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे लिखा गया है फिल टू ब्लॉक, छोड़ भी सकते हैं, ठीक है, फिल भी कर सकते हैं और छोड़ भी सकते हैं, ये आपकी मर्जी है। ये जो बातें हैं ये आप तभी को आपको तब समझ में आएगा जब आपको प्रोग्राम बताया जाएगा, क्योंकि ये जो देखिए ये जो यूज होता है, ठीक है, सर्वर नेम के जगह पे हम लोग क्या करते हैं लोकल होस्ट लेते हैं और सर्वर यूजर नेम के जगह पे रूट ले लेते हैं, और सर्वर पासवर्ड के बाद पास हम लोग बोले कि खाली स्थान भी छोड़ सकते हैं, पासवर्ड भी डाल सकते डाल सकते हैं। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पे गलती हो जाती है या भूल जाते हैं, इस वजह से यहाँ पे हम लोग छोड़ देते हैं पासवर्ड को। तो तो जब प्रोग्राम हम आप सभी को बताएंगे तो वहाँ पे आप सभी लोग को समझ में आ जाएगा। PHP में MySQL का डेटाबेस है उसको दो तरह से कनेक्ट करते हैं। पहला तो हमारा यूजिंग MySQL होता है और दूसरा हमारा यूजिंग PDO होता है, यानी PHP डाटा ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है, PDO है ये। तो हम लोग दो तरह से करते हैं PHP में डेटाबेस को कनेक्ट। जैसे कि पहला हमने बताया कि यूजिंग MySQL, MySQL है, एल I है लास्ट में, तो इसका यूज करते हैं। और दूसरा हमारा होता है MySQL PDO यानी PHP data object, ठीक है। तो गाइस नेक्स्ट क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे कि MySQL का उपयोग कर PHP को MySQL से किस तरह से कनेक्ट करते हैं, ठीक है। बस आज के लिए इतना ही। I hope कि आप सभी लोग को हिस्टोरी जो हमने बताने थे वो आप सभी लोग को बता दिए, ठीक है। तो आज की शुरुआत हो गई थी PHP lesson number two की। तो आप लोग जितने हो सके अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को जोड़े, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम लोग MySQL का उपयोग किस तरह से कनेक्ट करते हैं PHP में, वो सारे सारे हम लोग नेक्स्ट क्लास से समझेंगे। तो बस आज के लिए इतना ही। I hope कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आएगी। पसंद आए कि लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।